लोगडाउन के चलते बागडी समुदाय के लोगों को नहीं मिल पा रहा भोजन मामला उत्तर प्रदेश के जिला मुरादाबाद के तैसील काठ के गाउं अभी हापिस पुरका है कुछताश करने पर बागडी समुदाय के लोगों ने बताया कि लॉड़ाँन के चलते हमारा कार्य नहीं चल रहा है जिससे हमें समय पर खाना नहीं मिल पा रहा है संजे बावडी ने बताया कि राशन के लिए हम डीलर होशियार खां के पास गए लेकिन उन्होंने हमें घर से भगा दिया फिर हम राशन के लिए ग्राम प्रधान पती श्री मदन सिंगे पास गए और उन्होंने हमारी कोई सुनवाई नहीं थी प्रधान ने कहा कि इसमें में तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता संजे बावडी ने बताया कि हमारे पास ना ही पैसा है और ना राशन दो दिन में एक बार ही खाना गाओं में मांगने पर मिलता है अभी हाफिशपुर गाओं में मौझूद बागडी संजे बाला मौसम विमला सभी ने कहा कि हम मेडिया के माध्यम से अपना दुख सरकार को बताना चाहते है क्या नाम तुम्होरा मेरा नाम संजे है क्या गाओं में हुआ अभी इस्पुर में हूँ पीच्टम में क्या परेशनी रोजगार हमारा बंद हो कहीं चाहिए ना रहे काई निकलना रहे पैसे टकेशर्चर्णास सबसे मजबूर हो गया काने की बेवस्तर क्या है वैस्ट ट इस पता नाम तो डीलर साब से बात करें लिए भी घरी दान का नाम है मधन इस तो क्या नहीं नहीं तो क्या का रहा है वो पर जाओ जैसे भी तुम कट रहे हो कोई कोई सुनवाई नहीं हो पारी आप भोगे समय काटते हो जो गाहाँ वाले कुछ थोड़ी वह सायता कर रहे हैं प्रधान जी और डीलर साब कोई सिकाथ नहीं कर रहे हैं बजगाम वाले दूट दे रहे हैं रोटी दे रहे हैं चाप पानी आठावाट अपने घरों से पहुंचा रहे हैं अथे अभी तमाकु से विचा पत्ती से भी मौताज है सब दुनिया भाया मुझा से गरीड़ा अब्सक्राइब